नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है, जहां हम आपको दैनिक राशिफल से अपडेट करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसा रहेगा आपका दैनिक राशिफल 19 मई 2024, 19 मई 2024 शुकल पक्ष, मोहिनी एकादशी है, आज रविवार है, अगर राहुकाल का समय जरूर नोट कर लें, इस समय कोई शुब कार्य न करें, आज राहुकाल पांच बचकर 25 मिनिट पी एम से 7 बचकर 7 मिनिट पी एम तक रहेगा, नक्षत्रों की बात करें, तो आज हस्त का योग है, चंद्रमा आज चंद्रमा कन्या राशी में संचार हम आपको बताएंगे के दिन कौन-कौन से काम नहीं करने चाहिए ताकि आपका दिन शुब और मंगल मैं हो, परंतु, पहले हम आपको बताएंगे आपका दैनिक राशीफल ताकि आप अपने आगामी कारियों की तयारी कर सकें, हमारे चैनल पर आपको रोज नई-नई जान कारी और राशीफल मिलेगा, इसलिए आप हमें सब्सक्राइब करें, ताकि आप कोई भी अपडेट न छोड़ें. मेश राशी, कल ज्यादा विचारशिलता के कारण आप तनाव में भी आ सकते हैं, माता से आशीरवाद लेकर काम करें सफलता मिलेगी, उननती के पत पर चल मिलने के लिए है, आज कुछ खुश खबरी सुनने को मिल सकती है, किसी जरूरी बात को लेकर वरिष्ट सदस्यों से बातचीत हो सकती है, आज अटका हुआ धन प्राप्त होने की संभावना है, आर्थिक स्थिती मजबूत मिलेगी, सेहत को लेकर आज थोड़ा सतर्क रहने की जरूरत रहेगी, वरिष राशी, कल का दिन अधूरे कार्यों को समय पर निप्टा ले, बच्चों को अनुशासन की शिक्षा देना हितकर होगा, नए कारोबार में निवेश करने के लिए समय उत्तम नहीं है, आर्थिक द्रिष्टिकोन से बहतर रहने वाला है, आज आर मित्रों के साथ मनोरंजन के कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकते हैं, किसी काम को शुरू करने के बाद उसे पूरा करने में जी जान से लग जाएंगे, विद्यार्थियों को बौधिक वमानसिक बोड से मुक्ती मिलेगी, लेंदेन में की गई जल्दबाजी आपको आर्थिक हा पहुचा सकती है, घर में कला का वातावर्ण हो सकता है, ग्रिहस्त सुख में कमी देखने को मिलेगी, करक राशी, कल व्यापार को लेकर बहुत अच्छे मौके मिलेंगे, नया काम शुरू करना लाबकारी सिध्ध होगा, बच्चे अपने करियर और पढ़ाई को लेकर काफ आज कोई निराशाजंक सूचना सुनने को मिल सकती है, सिंग राशी, कल का दिन सकारात्मक परिणाम लेकर आने वाला है, इधर उधर खाली बैठ कर समय व्यतीत ना करें, यह आपको समस्या दे सकता है, कार्यक शेत्र में आ रही समस्याओं को लेकर सीनियर से बातचीत करनी होगी, ससुराल पक्ष से कोई लड़ाई जगडा चल रहा था, तो वह आज सुलजने की उम्मीद है, आज आपको काफी सोच समझ कर ही लोगों से बाते करनी चाहिए, यात्राओं के लिए दिन शुब नहीं है, किसी बात को लेकर जिद ना करे, वरना जगडा हो सकता है, कन संतान से निराशाजनक सूचना मिल सकती है, आज का दिन सेहत के लिहास से चिंता दे सकता है, मृदू व्यवहार के कारण लोगों के चहेते बने रहेंगे, नीची संबंधों के बीच आत्मियता बढ़ेगी, कला और संगीत में आप गहरी रुची ले सकते हैं, तुला सकती है, पुरानी टेंशन दूर होने की संभावना है, बुरी संगत वाले लोगों से दूरी बना कर रखें, बवासीर के रोग्यों की समस्या बढ़ सकती है, आज आपको परियाप्त मात्रा में आराम करना चाहिए, फ्रुष्चिक राशी, कल के दिन विध्यार्थी जातक के लिए अच्छा रहेगा, बेरोजगारों को आज कोई अच्छी नौकरी मिल सकती है, आज कीमती सामानों के खोने वर चोरी होने का भै है, किसी पर किया हुआ आपका भरोसा आज तूट सकता है, उधार धन लेने से बचें, धार्मिक कार्यों में आपकी व्यस्तता बढ़ सकती है, वैवाहिक जीवन काफी सुखमे रहेगा, पुरानी किसी समस्या का समाधान मिल सकता है, मानसिक रूप से मजबूत रहेंगे, धनू राशी, कल का दिन मिलाजुला रहने वाला है, जीवन साथी और इष्ट मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, घर में कुछ बदला हो सकता है, वरिष्ट सदस्यों की कोई बात बुरी लग सकती है, मकर राशी, कल के दिन नकारात्मक लोगों से सला न लें, परिवार के साथ समय बिताने से आपका मन अच्छा रहेगा, लोगों के बीच आपका सम्मान बढ़ेगा, पुराना कर्ज समय रहते चुकता करें, और किसी को उधार देने से बचें, ससुराल पक्ष से मान सम्मान की प्राप्ती होगी, कोई मित्र आपके घरा सकता है, विद्यार्थियों को परीक्षा में सफलता मिलेगी, किसी बात को लेकर कहा सुनी हो सकती है, कुम्द राशी, कल का दिन आपको वाहनों के प्रयोग में सावधानी बरतनी होगी कोई रुका हुआ काम समय रहते पूरा होगा जिससे आपको खुशी मिलेगी आपके पिताजी से किसी बात को लेकर बहसबाजी हो सकती है विद्यार्थियों के उच्च शिक्षा के मार्क प्रशस्थ होंगे हाथों और उंगलियों में चोट लग सकती है आप काम के प्रति एकागर नहीं हो पा रहे हैं इसलिए नए काम की शुरुआत न करें मीन राशी कल का दिन कार्यक्षेत्र में मन मुताबिक काम मिलेगा जिससे प्रसन्नता प्राप्थ होगी किसी की कही सुनी बातों में आकर कोई निरनय लेने से बचें अन्यथा पच्तावा होगा विरोधी आपके उपर हावी होने का प्रयास करेंगे दूसरों की मदद सोच समझ कर करें कारोबारी अनुबंधों के लिए दिन बहुत ही अच्छा है बुजर्ग जातकों को घुटनों में दर्द की शिकायत हो सकती है विद्यार्थियों के लिए दिन काफी अच्छा है इस प्रकार सभी राशियों के लिए दैनिक राशिफल विभिन रहेगा आप अपनी राशी के अनुसार निरनय ले और अपने लक्षों की और अग्रसर हो यदि आपको हमारा विडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और विडियो को लाइक और शेर करें और कमेंट में राधे राधे लिखें धन्यवाद हिन